नवरात्रि से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल Shraddha MH one को सब्सक्राइब करें। जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के, और मैं हूं मौलिका शर्मा। या देवी सर्वभूतेषु मां स्कंदमाता रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। मां स्कंदमाता का स्वरूप क्या है, माँ को भोग क्या लगाया जाए, माँ का प्रिय रंग क्या है, इससे जुड़ी तमाम जानकारियाँ आज फिर हम आपको इस कार्यक्रम के जरिए कार्यक्रम के माध्यम से देंगे। और वो तमाम जानकारियाँ लेकर आज फिर से हाजिर हुए हैं हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। शुभारंभ करेंगे अपने इस विशेष कार्यक्रम का, आशीर्वाद लेंगे गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका, जय माता दी।
जय माता दी।
गुरुदेव, आज माँ स्कंद माता का दिन है, तो हम चाहेंगे उनके स्वरूप के विषय में सर्वप्रथम आप हमें बताएं।
माँ का नाम है स्कंद माता, स्कंद कुमार स्वामी कार्तिकेय। भाई क्योंकि ये देवासुर संग्राम के सेनापति बने, इनका नाम स्कंद है। इनकी माता होने के कारण इनका नाम पड़ा स्कंद माता। इनका स्वरूप बहुत सुंदर है, सिंह पर सवार हैं ये, चार भुजा वाली माँ है। इनके दोनों पीछे के जो हाथ हैं उनमें कमल पुष्प है। एक हाथ इनका अभय मुद्रा में है और दाहिने हाथ से इन्होंने स्वामी कार्तिकेय को गोद लिया हुआ है, जिनका वाहन है मयूर। मगर आज महामाई के गोद में बैठे हैं। यहाँ पर कहा जाता है या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। क्योंकि आज स्वामी कार्तिकेय की ये माँ का होने के कारण इनका नाम माँ स्कंद माता। पांचवा स्वरूप महामाई का नवरात्रों के दिन इनका गुणगान, इनकी कृपा आप पर बिल्कुल हो सकती है। बस आपने स्वामी की तरह इनकी गोद में जाकर बैठना है और गोद में तभी जाकर बैठोगे जब आप इनसे अटूट प्रेम करोगे, माँ के शरण में चले जाओगे। कहते हैं ना, हम आपकी शरण में आए हैं, शरणागतम, हम आपकी शरण में आए हैं, जन्म मृत्यु हमारा पीछा नहीं छोड़ रही, जैसे स्वामी कार्तिकेय हैं। ये इनका सुंदर स्वरूप है। भाई माँ जब गोद में लेती है ना तो बड़ा मन शांत होता है, इनका मन बड़ा शांत है, क्योंकि गोद में दाहिने हाथ से दो पीछे के हाथ कमल, एक अभय मुद्रा और बाकी ये वर भी दे रही हैं आपको और साथ में गोद में स्वामी कार्तिकेय को लिया हुआ है।
बहुत सुंदर। आज के दिन से जुड़ी कथा क्या है वो भी आप हमें बताएं।
कई बार ऐसा योग आता है कि जिस समय पृथ्वी पर हाहाकार होता है, पृथ्वी व्याकुल होती है, बच्चे बलहीन हो जाते हैं। देवी भागवत में इसको जोर दे के लिखा है कि जब जब अत्याचार हुआ है, असुर शक्तियों का प्रकोप हुआ है, यज्ञ पूजा पाठ अनुष्ठान धर्म कर्म विहीन हो गया है, तब माँ ने अपना रूप रखा है। ये रूप भी माँ ने तभी रखा अपना कि बच्चों को शरण में लिया, गोद में उठाने का तात्पर्य समझें आप। ऋषियों ने वर्णन इसका कितना सुंदर किया है। इस पांचवें नवरात्रि में माँ ने बालक को गोद में उठाया है। हालांकि ये देवासुर संग्राम के सेनापति हैं जिनको जीतना असंभव है, मगर माँ ने ये भी दिखा दिया है कि अगर मेरे बालक को, मेरे भक्त को, मेरा चिंतन करने वाले को, जो मेरे चिंतन में निरंतर डूबा रहता है, उसको जरा सा भी क्षण भंगुर भी कष्ट हुआ तो मैं उसको अपनी गोद में ले लूँगी, अपनी ओट में ले लूँगी। ये माँ का संकेत है और इसीलिए माँ ने उन भक्तों को ये संकेत दिया है और दुराचारियों को, आताताइयों को ये संदेश दिया है कि हम आपके किए हुए कष्टों से भयभीत नहीं होते। मेरे बालक अब आपसे नहीं डरेंगे और मेरे बालक को मैंने अपनी शरण में ले लिया है। ये माँ का संकेत है। इनका इस रूप को देखकर देवता बड़े प्रसन्न होते हैं, बाजे बजाते हैं और यहाँ तक कि ब्रह्मा विष्णु महेश बड़े प्रसन्न चित्त से इनकी शक्तियों को नमन करते हैं। ये वो युग है, ये वो माँ का स्वरूप है और इस युग में इस स्वरूप का वर्णन जितना किया जाए, जितनी इनकी महिमा की जाए, उतनी आपको प्रेमा भक्ति इनकी अवश्य मिलती है। बस शरण में जाने की आवश्यकता है।
जी गुरुदेव के विशेष प्रश्न आपसे जानना चाहूंगी, माँ की नौ रात्रियां ही क्यों?
ये बहुत अच्छा प्रश्न है आपका।
हम्म,
जैसे शिवरात्रि, नवरात्रि, एक तो नवरात्रि इसलिए कही गई है, इसमें दिन और रात अग्नि का वास देने की देखने की आवश्यकता नहीं, जोत आपकी रात को भी जलती है।
बिल्कुल।
माँ के 24 घंटे दरबार खुले रहते हैं। नवरात्रि कहने का तात्पर्य है कुछ शक्तियों की उपासना रात को की जाती है। काल रात्रि, जैसे अब आपको सातवां नवरात्रा मिलेगा, काल रात्रि, उनकी पूजा रात को करी जाती है। बड़ी सुंदर वेदी बनाई जाती है काल रात्रि की, बड़ी सुंदर माँ की। यहाँ तक कि उनकी वेदी में वो अनाज को इस उपयोग में लाया जाता है जिससे वो वेदी बनाई जाती है। साग, सब्जियाँ, अनाज।
फल, इनसे वेदी बनाई जाती है। माँ का सुंदर वेदी बनाई जाती है और उसकी फिर पूजा करी जाती है, उसके मंत्रों का उच्चारण किया जाता है कालरात्रि के। इनकी उपासना के लिए रात्रि काल इसलिए नवरात्रि कही गई है क्योंकि कुछ मंत्रों का उच्चारण, जैसे बगलामुखी की उच्चारण करना हो तो वो रात्रि काल में ही किया जा सकता है, उसकी कई गुना शक्ति बढ़ जाती है, हजार गुना शक्ति का फल मिलता है आपको। एक मंत्र आपको एक हजार मंत्र पढ़ने के दिन के बराबर है, इसलिए काल रात्रि कही गई है, इसलिए रात्रि कही गई है, इसलिए नवरात्रि कही गई, क्योंकि इस समय आपके विकार नहीं होते, इस समय आप कार्य में लीन नहीं होते, इस समय आप निद्रा मुद्रा की अवस्था में होते हैं, इस समय आप बंधन से मुक्त होते हैं। और जब आपका ध्यान केंद्र उस मंत्र की ओर होता है तो आप लक्ष्य पाने में श्रेष्ठ होते हैं, इसलिए रात्रि कही गई है। और दिन और रात समान माने गए हैं, ये नवरात्रि हैं। इसमें आपकी जो आज आप विशुद्धि चक्र में पहुंच चुके हैं, पांचवें नवरात्रि पर आप विशुद्धि चक्र में हैं। विशुद्धि चक्र का तात्पर्य हुआ जहां आपका हृदय है, हृदय के पास हैं, आप दिल से माँ की आराधना कर रहे हैं। हमने कहा ना, आप जिन जिन चक्रों के पास आप पहुंचेंगे उन चक्रों का तात्पर्य है आप किस को याद करते हैं और किस समय याद करते हैं। हर समय याद करते हैं सिर्फ अपनी माँ को। बच्चा तकलीफ में है, परेशानी में है, कष्ट में है, बाधा में है, संकट में है, सामने आपके सिंह आ जाए, सामने आप कष्ट में आ जाएं, मुंह से पहला शब्द निकलेगा ओई माँ। ये वो शब्द है। वो कहाँ से निकला? दिल से। आपकी दिल आत्मा ने कहा दिल को, और दिल ने संकेत दे दिया। आप दिल से किसी चीज़ को चाहें, दिल से तो बहुत चीज़ों को चाहते हैं, माँ को नहीं चाहते।
बिल्कुल।
इस स्वरूप का वर्णन यही आपको बताएगा कि माँ को कब चाहें और क्यों चाहें और किस लिए चाहें और अपने हित के लिए चाहें तो बेहतर है। हमने कहा कब चाहें, किस लिए चाहें और किस समय चाहें। रात्रि के समय चाहें। रात को बच्चा परेशान है ना, इस गृहस्थ जीवन की भी बता दें, बच्चा परेशान है पत्नी से, बच्चों से, इनसे व्याकुल है, तो रात को जाके अपनी माँ के पास ही बैठता है। तो रात्रि है, ये नवरात्रि का तात्पर्य है। यहाँ पे शक्ति आपको तभी मिलेगी। और ये तो जगत की माँ है, क्या कमी है? कुमार स्कंद को कोई कमी नहीं है, कुमार स्कंद के पास तो सब कुछ है। जो देवासुर संग्राम के सेनापति हैं उनको कोई कमी है?
नहीं है, वो भी माँ की शरण में है। ये, ये आप मूल को, मंत्र को पहचानिए और तब आपको समझ में आएगा कि माँ की शक्ति है। और अगले में देखेंगे तो क्या होगा, अगले में पुत्री बन गई। तो ये माँ का स्वरूप है।
हम्म।
नौ दिनों में वो बंधन कर दिया कि आपके जो नौ छिद्र वाला शरीर है वो कैसे इस भवसागर को तार कर सकेगा, नहीं तो तर नहीं सकते आप, डूब जाएंगे।
बिल्कुल।
ये आपके तैरने की कला है। अगर आप तैरना चाहते हैं, डूबने तो कुछ नहीं है, डूबे तो हैं ही हैं, तैर के देखो ना एक बार, पार करो।
बिल्कुल।
और पार करने का यही एक माध्यम है नवरात्रि, इसलिए इसे नवरात्रि कहा गया।
बहुत खूबसूरत वर्णन आपने इस कार्यक्रम के ज़रिए हमें दिए है। यहाँ पर फिलहाल वक्त हुआ है एक छोटे से अंतराल का। इस खूबसूरत चर्चा के साथ हम पुनः हाजिर होते हैं।
Mom, noodles?
No junk food.
छी, करेला फिर से?
चश्मा नहीं लगेगा। और जानती हो, हरी सब्जियां खाने से स्किन अच्छी रहेगी और ब्रोकली से इम्यूनिटी। रोज रोज वेजिटेबल्स खाओगी तो हेल्दी रहोगी।
और मेरे बालों के लिए?
हेल्दी बाल बनेंगे हर रोज प्योर रूट्स शैम्पू लगाने से।
रोज?
हम्म।
अपने बालों को रोज दीजिए वीट और सोयाबीन के पोषण से भरा प्योर रूट्स प्रोटीन शैम्पू, जिससे बाल बने मजबूत, सुंदर और घने।
जय माता दी। इस छोटे से अंतराल के बाद एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के। और हमारे साथ हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। एक बार फिर से स्वागत करेंगे गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका। जय माता दी।
जय माता दी।
स्कंद माता को भोग क्या लगाया जाए ये भी बताएं।
आज के दिन माँ को भोग लगाना है और भोग लगाने के लिए भाई बालक है, बालक को माँ ने अपने पास रखा है गोद में, और आज के दिन माँ को प्रिय है दूध, गाय का दूध, गौ का दूध, शुद्ध दूध गाय का। शास्त्रों ने कहा है कि गाय का दूध आज माँ को दें, भोग लगाएं, गाय के दूध की बनी खीर खिलाएं माँ को।
कन्याओं को खीर वितरण करें। आज के दिन भोग लगाएं, अग्यारी में खीर डालें। यहाँ तक लिखा है पंचमेवा की खीर भी दे सकते हैं। बहुत सारे जो आप खीर बना सकते हैं उसकी खीर दिए। पंचमेवा की खीर क्योंकि नवरात्रे चल रहे हैं, इसको खाने से विकार नहीं होगा किसी प्रकार के। और गाय के दूध को तो इसलिए पवित्र माना गया है क्योंकि आपके अंदर जो कहीं ना कहीं से त्रुटि होगी शरीर में, किसी ना किसी प्रकार की अशुद्ध अवस्था हो जाएगी शरीर में, उससे आप बचे रहेंगे। तो गाय का दूध आज के दिन माँ को प्रिय भोग है। इससे बना कुछ भी हो, चाहे वो मेवे की कुछ चीज़ें हों, मिष्ठान हो, मगर गाय का दूध सबसे ज़्यादा आज के दिन प्रिय है माँ को।
जी, प्रिय रंग कौन सा है माँ का, ये भी बताएं।
बहुत सुंदर रंग है, शायद आज वो रंग आपने भी धारण किया और हमने भी धारण किया, पीला रंग।
जी, पीला रंग।
ये क्योंकि ये रंग एक ऐसा रंग है, हमारे ठाकुर का पीताम्बर भी पीला है, पीताम्बर। और माँ को इसलिए ये दिन आज का प्रिय है क्योंकि आज के दिन उन्होंने अपने बालक को अपनी गोद में बिठाया हुआ है। और बालक को आप अवस्था में देखेंगे, जितने चित्रों में भी देखेंगे, उनके ज़्यादातर वस्त्र भी पीले ही हैं। तो आज आप पीले आसन पे बैठें और आज अगर पीला आसन माँ ने दिया है तो आज रात को बगलामुखी की आराधना अवश्य कर लें। पीले पुष्प रखें, पीले पुष्पों से माँ का हार बनाएं, बस। और एक बात बता दें इसमें कि पीली चीज़ें जितनी होंगी ना, वो समझ लीजिए आज आपको माँ को भोग लगाने में बड़ा मज़ा आएगा, क्योंकि आज के दिन माँ का जो रंग है वो पीताम्बरी है। और माँ को इस तरीके से आप पूजा अर्चना करते हैं ना, तो यहाँ पर लौकिक अलौकिक सिद्धियाँ तो मिलती हैं, आपको मोक्ष की भी प्राप्ति होती है, क्योंकि माँ की जब शरण में आ जाते हैं तो फिर उसको आवागमन के बंधनों से मुक्ति अवश्य मिलती है। ये है वो माँ का आज का स्वरूप और माँ का रंग।
जी, माँ स्कंद माता किस प्रकार की शक्तियाँ देती हैं, ये भी बताएं।
इनकी शक्ति सबसे पहले तो आपको मिलती है कि आपको इस लोक के अंदर पूर्ण शरीर की रक्षा होती है। इस लोक के अंदर अगर आप सच्चे उपासक हैं, आपके शरीर में वात पित्त कफ जो आपके विशुद्धि चक्र को करता है दूषित, इससे होती है आपकी सुरक्षा, क्योंकि ये आपको हृदयघात से बचाती है। आपको हार्ट अटैक जिसको बोलते हैं ना हम, हृदय शूल, हृदय में दर्द, उससे बचाता है। हमारे आयुर्वेद में पूर्णतः इस दिन का बहुत बड़ा इंतजार करते हैं योगी लोग, इस दिन की साधना करते हैं। वो बहुत सारी आयुर्वेद की औषधियों का निर्माण करते हैं आज के दिन, या उन औषधियों को पवित्र करके रख लेते हैं जो हृदयघात से हमें बचाती हैं।
ये एक ऐसा मौसम है जिस मौसम से नवरात्रों से हम मटके का इस्तेमाल करते हैं, मटके का इस्तेमाल। आज के माध्यम से हम ये बात बताना चाहते हैं। मौलिका जी बहुत सुंदर बात बताते हैं, क्योंकि आयुर्वेद से अगर हैं तो हम आज का दिन ही बहुत प्रमुख है, क्योंकि माँ वो संकेत देती है।
जी जी। हम्म।
इस दिन से मटके का पानी पीना चाहिए चौमासे तक, अगर आप विशुद्धि चक्र को रखना चाहते हैं शुद्ध। आज के दिन से पंचम नवरात्रि से पंच महाभूतों से मिलकर बना है ये शरीर। नवरात्रि के पांचवें दिन मटका ले आए पहले दिन ही माँ के साथ, मगर आज के दिन उसको साफ करके रख दें और मटके को अंदर से हाथ में साफ नहीं करते, अंदर हाथ नहीं लगाना, वो कोरा ही रहने दो, बाहर तो आपका हाथ लगेगा। इसका बहुत बड़ा भाव है, बड़ा विस्तार, समय कम है, हम इतनी व्याख्या नहीं करना चाहेंगे इसकी, क्योंकि इसकी बहुत बड़ा वर्णन है। उस मटके का पानी पियेंगे चौमासे तक, आश्विन मास के नवरात्रों तक, आज के दिन से पांचवें नवरात्र से आश्विन मास के सातवें नवरात्र तक। ये बिल्कुल मूल बात समझ लें अगर आप अपने विशुद्धि चक्र को शुद्ध रखना चाहते हैं। उसके बाद आश्विन मास से माघ मास के नवरात्रों तक पियेंगे आप, यहाँ से पियेंगे, क्षमा करें, यहाँ से पियेंगे आश्विन मास तक। आश्विन मास के नवरात्रों के बीच में आषाढ़ मास के नवरात्रों तक आप पियेंगे मटके का। उसके बाद आप पी लें तांबे का। ये अलग अलग तत्वों का जिक्र है। उसके बाद सोने का, स्वर्ण का पानी का जिक्र किया गया। तो विशुद्धि चक्र आपका रहेगा शुद्ध। तो विशुद्धि चक्र की आपकी अवस्था बड़ी पवित्र रहेगी और आपका जीवन कल्याणकारी रहेगा। माँ के शरीर का आप, आपके जो शरीर है वो माँ के देखने मात्र से वो पवित्र होता है। इनकी कृपा, इनकी सिद्धियां आपको तभी मिलती हैं जब माँ निहारती है। भाई कई शास्त्रों में इस बात का वर्णन है, गंधारी ने भी कहा था दुर्योधन को, तुम मेरे सामने से गुजर जाओ, मैं तुम पर दृष्टि डाल दूंगी तो तुम वज्र के बन जाओगे, वहां से टूटोगे नहीं। देखा ना आपने, तो वही अवस्था यहाँ पे गोद में लेने का तात्पर्य है महामाई का यही है।
जी।
और आज के दिन आपका संपूर्ण शरीर सुरक्षित होता है।
जी गुरुजी, आज के दिन से जुड़ा महा उपाय क्या है वो भी आप हमें बता दें।
महा उपाय बड़ा सुंदर है आज का। छह कटोरे लो और छह कटोरों में दूध भर के रखो। अपने घर के मंदिर में महामाई का चित्र, छह कटोरे, छह के छह कटोरों में दूध। वो इसलिए क्योंकि स्वामी कार्तिकेय के छह मुख हैं।
छह मुख के हिसाब से छह कटोरों में दूध भर के रख दो। वो भी इसलिए है कि छह कृतिकाओं ने उन्हें दूध पिलाने की चेष्टा करी थी, इसलिए स्वामी ने छह मुख बना लिए थे अपने। ये अलग कथा है और ये भी देवी भागवत में आपको मिलेगी कि वो मछली के पास चला गया था और मछली ने उनको ग्रहण कर लिया था शुक्र को। वो शंकर जी का ही अंश है, ये शंकर जी का ही अंश है और शंकर जी ही हैं, समझ लीजिए अवतारित। ये शंकर जी के पुत्र हैं। इसलिए छह कृतिकाओं ने इन्हें प्रयास किया था तो स्वामी ने छह मुख बनाए थे और छह मुख के आधार पर आप छह कटोरों में दूध भर के रखो आज के दिन, और संध्या काल में वो किसी कन्या को दे सकते हैं। साथ में दूध के बने कुछ भी पदार्थ छह कन्याओं को वितरण कीजिए, छह कन्याओं को, और साथ में माता के श्रृंगार का सामान देखे देखें, आपकी मनोकामना की अवश्य पूर्ति होगी।
जी, चलते चलते संदेश स्वरूप क्या कुछ विशेष कहेंगे?
जिस महामाई ने स्वामी कार्तिकेय को गोद में लिया है, शरणागतम माते, हम आपकी शरण में आए हैं। हम जन्म मृत्यु बंधन के आवागमन में बंध चुके हैं, हमें उस मोक्ष तक ले जाओ और उसका हमें वासी बना दो। हम आपके लोक में कुछ भी करने को तैयार हैं, बशर्त हम निष्पक्ष और निस्वार्थ हों और इस युग में अपनी माँ की सेवा करने के योग्य बना दो। हमने कहा बना दो, ये संकेत है, यह हमारा नहीं है, ये देवी का संकेत है। अगर आपसे जाने अनजाने में मातृ के प्रति कुछ त्रुटि हुई हो, क्योंकि शास्त्रों ने भी कहा है मातृ देवो भवा, तो आपका कल्याण नहीं होगा। लाख पूजा, लाख पाठ, लाख अनुष्ठान, कुछ भी कर लो, मातृ रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः।
जी गुरुजी, आज भी आपकी तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी।
जय माता दी।
आज के हमारे इस खास कार्यक्रम में आप हमें दें इजाज़त। कल हम फिर हाजिर होंगे माँ के षष्ठम स्वरूप के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।